पिछली बार जब हमने स्लाइडिंग विंडो की वीडियो बनाई थी तो वहां पर एक कमेंट आई थी कि अगर हम स्लाइडिंग विंडो लगाते हैं तो जो लोहे की ग्रिल है क्या हमें उसे बाहर के तरफ लगवाना चाहिए या फिर अंदर के तरफ लगवाना चाहिए। तो दोस्तों सवाल एकदम सिंपल है पर बहुत काम का है। तो इसी सवाल का जवाब हम आज के वीडियो में देखेंगे। हम ये जानेंगे कि अगर हम लोहे की ग्रिल बाहर लगवाते हैं तो इसके क्या फायदे और नुकसान होते हैं, या फिर अगर हम दूसरे ऑप्शन के तरफ जाएं जहां पर लोहे की ग्रिल को अंदर के तरफ लगवाते हैं तो क्या ये सही रहेगा। और हाँ, कमेंट करना ना भूले, क्योंकि अगर आपकी कमेंट इंटरेस्टिंग होती है तो उसके ऊपर हम वीडियो बनाने की जरूर कोशिश करते हैं। अब ये सवाल इसी वजह से आ जाता है क्योंकि जैसे कि हम देखते हैं जो लकड़ी की विंडो है उनमें जो ग्रिल है वो अंदर के तरफ लगी हुई होती है, क्योंकि विंडो का जो शटर है वो बाहर के तरफ खुलता है, जिस वजह से आप बाहर के तरफ ग्रिल नहीं लगवा सकते हो। पर जब बात आती है स्लाइडिंग विंडो की तो स्लाइडिंग विंडो में ऐसा नहीं होता है। स्लाइडिंग विंडो में जो शटर होता है वो साइड में ओपन होता है, इस वजह से आप बाहर भी ग्रिल लगा सकते हो और अंदर के तरफ भी ग्रिल लगा सकते हो। तो इसी वजह से यह सवाल आता है कि स्लाइडिंग विंडो लगाने से पहले क्या हमें ग्रिल को बाहर के तरफ लगवाना चाहिए या फिर अंदर के तरफ लगवाना चाहिए, कौन सा ऑप्शन आपके लिए सबसे बढ़िया साबित होगा। तो यहाँ पर पहला पॉइंट आ जाता है जो कि है लुक। जब आप विंडो ग्रिल को बाहर के तरफ लगवाते हो तो उससे आपके घर का लुक काफी अच्छा दिखाई देता है, क्योंकि जब आप इसे अच्छे तरीके से पेंट करते हो, फिर चाहे ब्लैक कलर हो या फिर बोन व्हाइट कलर हो, तो ये विंडो ग्रिल दिखने में काफी ज्यादा खूबसूरत दिखाई देती है। वहीं पर दूसरे तरफ जब आप स्लाइडिंग विंडो के अंदर के तरफ ग्रिल को लगा लेते हो तो ऐसे में जो ग्रिल का लुक है वो इतना अच्छा दिखाई नहीं देता है। और जब भी हम प्रैक्टिकल पॉइंट्स की बात करते हैं तो खास करके जब आप ग्रिल को बाहर के तरफ लगा लेते हो तो बरसात का पानी जो है वो अंदर के तरफ जल्दी नहीं आ पाता है, क्योंकि होता यह है कि आपकी जो ग्रिल है उसके पीछे के तरफ आपकी जो ग्रेनाइट की फ्रेम होती है वो आती है और उसके ऊपर आपकी जो स्लाइडिंग विंडो है वो फिक्स होती है, जिस वजह से जो बरसात का पानी है वो अंदर जल्दी नहीं आ पाता है। तो ये एक बड़ा एडवांटेज आ जाता है जब आप ग्रिल को बाहर के तरफ लगवा लेते हो। जब हम स्लाइडिंग विंडो के बाहर के तरफ ग्रिल लगवाते हैं तो इसका और भी एक फायदा होता है कि आपको अंदर के तरफ से ग्रेनाइट की आपकी जो फ्रेम है उसमें आपको अच्छी खासी स्पेस मिल सकती है, जहां पर आप कुछ चीजें रख सकते हो या फिर ये दिखने में भी अच्छा दिखाई देता है। क्योंकि होता यह है कि आपका बाहर की तरफ ग्रिल आता है, उसके बाद में आपका जो एल्यूमिनियम का ट्रैक आता है, उसके बाद आपकी जो बची हुई स्पेस होती है वहां पर आपका ग्रेनाइट दिखाई देता है, वो दिखने में अच्छा दिखाई देता है। और जब आप ग्रिल स्लाइडिंग विंडो के अंदर के तरफ लगा लेते हो तो आपको अंदर के तरफ कम स्पेस मिलता है। जब आप ग्रिल को बाहर के तरफ लगा लेते हो तो उसका और एक फायदा आ जाता है जो कि है क्लीनिंग के रिलेटेड। जब हम ग्रिल को बाहर के तरफ लगा लेते हैं तो अंदर के तरफ से अगर आपको ग्लास को क्लीन करना है तो ये काफी ज्यादा आसान हो जाता है, क्योंकि ज्यादातर हम विंडो की ग्लास को अंदर के तरफ से क्लीन करते हैं। वहीं पर दूसरे तरफ जब ग्रिल को अंदर के तरफ लगा लिया जाता है, ऐसे में ग्लास को क्लीन करना काफी डिफिकल्ट हो जाता है। तो क्लीनिंग के हिसाब से अगर हम देखें तो विंडो ग्रिल को बाहर लगवाना अच्छा रहता है।
और इस ग्रिल को अंदर लगाने का और एक नुकसान ये होता है कि जब भी आप एल्यूमिनियम स्लाइडिंग विंडो को ओपन या फिर क्लोज करना चाहते हो तो बार बार बीच में आपकी ग्रिल आ जाती है, जिस वजह से खिड़की को खोलना या फिर बंद करने में दिक्कत होती है। और जब आप ग्रिल को बाहर की तरफ लगा लेते हो तो अंदर के तरफ से स्लाइडिंग विंडो को खोलने में या फिर बंद करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होती है। अब कुछ जगह पर जो कूलर वगैरह होते हैं वो ग्रिल के ऊपर लगाए जाते हैं। अगर आप अंदर के तरफ ग्रिल लगा लोगे तो किस तरह से आप कूलर को बाहर की तरफ फिट कर सकते हो? तो यहाँ पर काम में आती है बाहर लगी हुई ग्रिल्स, जिनके ऊपर लोग कूलर को आराम के साथ फिट कर लेते हैं। तो ये भी एक फायदा होता है ग्रिल को बाहर के तरफ लगाने का। अब ऐसा भी कहा जाता है कि जब हम ग्रिल को अंदर के तरफ लगा लेते हैं तो उसकी वजह से आपकी ग्रिल जो है उसमें करोजन की समस्या नहीं होती है। तो दोस्तों देखिए, आपकी जो ग्रिल है उसकी अच्छी खासी मोटाई होती है और ये जो ग्रिल है इसके ऊपर हम प्राइमर करते हैं, उसके बाद जाकर उसके ऊपर पेंट होता है, जिस वजह से ग्रिल के ऊपर कोरोजन की समस्या जल्दी निर्माण नहीं होती है। और ऐसा भी नहीं है कि आपकी जो ग्रिल है वो हमेशा पानी के संपर्क में होती है, तो इसी वजह से आपको इस चीज की चिंता करने की जरूरत नहीं है कि अगर आपने ग्रिल को बाहर की तरफ लगा लिया तो उसमें जल्दी कोरोजन हो जाएगा। और अगर हम सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करें जो कि है सेफ्टी और सिक्योरिटी, तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो विंडो ग्रिल लगवाने से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फिर चाहे आप अंदर के तरफ ग्रिल लगवा लो या फिर बाहर के तरफ लगवा लो, दोनों ही केस में आपको सेफ्टी मिलेगी। तो जैसा कि हमने देखा, जब हम ग्रिल को बाहर की तरफ लगा लेते हैं तो उसके बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि ये दिखने में अच्छा दिखाई देता है, आपको अंदर के तरफ ज्यादा स्पेस मिलती है, क्लीनिंग में दिक्कत नहीं होती है। ऐसे बहुत सारे फायदे हमें विंडो ग्रिल को बाहर लगवाने की वजह से मिलते हैं। इसी वजह से आपने ज्यादातर घरों में ये देखा होगा कि जो विंडो ग्रिल है उसे बाहर के तरफ लगवाया जाता है। तो आप अपने घर की जो विंडो ग्रिल है उसे अंदर के तरफ लगवाना पसंद करोगे या फिर बाहर के तरफ लगवाना पसंद करोगे? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, या फिर अगर आपके कोई और भी सवाल है तो उसके बारे में भी कमेंट करना ना भूलें। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।